हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं नेटवर्क स्विचेस के बारे में। नेटवर्क स्विच एक ऐसा networking डिवाइस है जो दूसरे कंप्यूटर्स को, networking डिवाइसेस को और नेटवर्क सेगमेंट्स को आपस में कनेक्ट करता है। इसे मल्टीपोर्ट ब्रिज भी कहा जाता है, यानी कि जो ब्रिज था जिसमें हमारे दो पोर्ट्स होते थे या कभी-कभी तीन पोर्ट्स भी होते थे, उसी को इम्प्रूव करके एक नया networking डिवाइस बनाया गया जिसे switch कहा जाता है और इसे मल्टीपोर्ट ब्रिज भी बोला जाता है क्योंकि इसकी वर्किंग और ब्रिज की वर्किंग मिलती जुलती है। और हमारा network switch layer two of OSI यानी कि डेटा लिंक लेयर के ऊपर वर्क करता है। लेकिन आजकल आपको ऐसे स्विचेस भी मिलेंगे जो लेयर थ्री के ऊपर काम करते हैं या ट्रांसपोर्ट लेयर के ऊपर भी काम करते हैं। ऐसे स्विचेस को लेयर थ्री स्विच या मल्टी लेयर स्विच भी कहा जाता है। मल्टी लेयर स्विचेस स्विच टू और थ्री और फोर पे भी वर्क करते हैं, इसलिए वो स्विचिंग के साथ साथ राउटिंग का काम भी करते हैं। लेकिन अगर हम केवल स्विच की बात करें तो स्विच एक ऐसा डिवाइस है जो डेटा लिंक लेयर या लेयर टू ऑफ OSI मॉडल पे वर्क करता है। अगर उसके साथ हमने लेयर थ्री लगा दिया है या मल्टी लेयर स्विच लगा दिया है, तभी वो लेयर थ्री स्विच या मल्टी लेयर स्विच को रिप्रेजेंट करेगा। अदरवाइज अगर खाली वर्ड स्विच यूज होता है तो वो हमारे नेटवर्क स्विच यानी कि वो स्विच को रिप्रेजेंट करता है जो लेयर टू के ऊपर वर्क करता है। स्विच की वर्किंग बड़ी सिंपल होती है। स्विच अपने पोर्ट के ऊपर मैसेज को रिसीव करता है इन फॉर्म ऑफ फ्रेम्स और उसे ट्रांसमिट करता है केवल उसी डिवाइस को जिस डिवाइस के लिए ये मैसेज भेजा जाता है। ये हब की तरह नहीं है, क्योंकि हब अगर अपने पोर्ट पे डेटा को रिसीव करता है तो उसे ट्रांसमिट कर देता है ऑल कनेक्टेड डिवाइसेस को, सभी कनेक्टेड डिवाइसेस को मैसेज मिलता है। जिसके लिए वो मैसेज होता है वो उसको रखता है और बाकी सब लोग उसको ड्रॉप कर देते हैं। तो इसमें बहुत ज़्यादा कंजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन जो हमारा स्विच है वो उसी डिवाइस को डेटा सेंड करता है जिसके लिए वो डेटा भेजा गया हो। आजकल के हम हमारे सभी लैंस में ये नेटवर्क का एक ज़रूरी हिस्सा बन गया है और आजकल के लैंस हम सोच भी नहीं सकते कि नेटवर्क स्विच के बिना हमारे लैंस होंगे या एग्जिस्ट करेंगे। अगर आप देखें तो हमारे mid to large size LANs में आपको बहुत सारे स्विचेस मिलेंगे जो आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे और किसी रैक में लगे होंगे या स्कैटर्ड भी हो सकते हैं अलग अलग प्लेसेस के ऊपर। बहुत सारे स्विचेस आपस में कनेक्टेड होंगे। लेकिन इसके अलावा जो हमारे स्मॉल ऑफिसेज, होम ऑफिसेज हैं या छोटे ऑफिसेज हैं, उनमें भी आपको स्विच देखने को मिल सकता है। तो कहने का मतलब है कि स्विच हमारे आज के लोकल एरिया नेटवर्क के एक इंटीग्रल पार्ट है और इसके बिना हम लैंस के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं।
तो नेटवर्क स्विच की वर्किंग को देखते हैं। ethernetswitch एक सेपरेट कोलिजन डोमेन क्रिएट करता है अपने हर एक पोर्ट के लिए। तो क्योंकि ये ब्रिज का ही एक रूप है, ब्रिज को ही इम्प्रूव करके बनाया गया है और मल्टी पोर्ट ब्रिज भी कहलाता है। तो क्योंकि हमारे ब्रिजेस में दो पोर्ट्स थे तो वो नेटवर्क को डिवाइड करते थे इनटू टू कोलिजन डोमेन्स। और यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ पोर्ट्स ज़्यादा होते हैं, तो स्विच के जितने भी पोर्ट्स होते हैं उसका हर पोर्ट एक्ट करता है as a separate collision domain. तो एक वीडियो में हम ये कोलिजन डोमेन और ब्रॉडकास्ट डोमेन को भी अच्छे से समझेंगे। अभी के लिए आप ये समझिए कि कोलिजन डोमेन ऐसे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड्स का ग्रुप होता है जिनमें कभी भी कोलिजन हो सके। तो इसका हर पोर्ट एक्ट करता है as a separate collision domain. तो मान लीजिए मेरे नेटवर्क में चार कंप्यूटर लगे हुए हैं, कंप्यूटर ए, बी, सी और डी, और इन चारों कंप्यूटर्स में से मान लीजिए ए डेटा ट्रांसफर करता है बी को, और इसी तरीके से बी भी डेटा ट्रांसफर कर सकता है ए को। ये जो कम्युनिकेशन होगा ये ए और बी के बीच में ही होगा, और अगर सी और डी आपस में इन बिटवीन कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो वो भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं, और दोनों ही कम्युनिकेशन सेपरेट रहते हैं और एक दूसरे के साथ इंटरफियर नहीं करते हैं। चलिए इसी को समझते हैं एक एनिमेशन के द्वारा। मान लीजिए मेरे नेटवर्क में एक स्विच लगा हुआ है और चार सिस्टम हैं जिनका नाम ए, बी, सी और डी है, और ये चारों कनेक्टेड हैं हमारे स्विच के साथ, और ये स्विच एक टेबल मेंटेन करता है जिसे फॉरवर्डिंग टेबल या मैक एड्रेस टेबल भी कहा जाता है। इस फॉरवर्डिंग टेबल में हमारे सभी कनेक्टेड डिवाइसेस के मैक एड्रेसेस स्टोर होते हैं कि कौन सा डिवाइस किस पोर्ट नंबर के साथ अटैच है, उसका मैक एड्रेस या फिजिकल एड्रेस इस फॉरवर्डिंग टेबल में स्टोर होता है। ये फॉरवर्डिंग टेबल या मैक एड्रेस टेबल बनता कैसे है इसे हम एक सेपरेट वीडियो में देखेंगे और उसके बारे में ज़्यादा समझेंगे। अभी के लिए आप यही समझिए कि इसमें एक टेबल होता है और मान लीजिए सिस्टम ए डेटा सेंड करना चाहता है सिस्टम बी को, तो डेटा हमारा स्विच के पास जाता है और स्विच इसे चेक करता है अपने फॉरवर्डिंग टेबल में, और वो देखता है कि जो डेस्टिनेशन एड्रेस है वो उसके पोर्ट नंबर टू के साथ कनेक्टेड है, तो वो डेटा सीधा पोर्ट नंबर टू से बाहर कर देता है और वो मिल जाता है सिस्टम बी को। इसी तरीके से मान लीजिए सी भी डेटा सेंड करना चाहता है किसी और डिवाइस को, मान लेते हैं डिवाइस डी को, तो अगेन सी डेटा सेंड करेगा स्विच को। स्विच अपने फॉरवर्डिंग टेबल में डी का एड्रेस चेक करेगा और वो देखेगा कि जो डी सिस्टम है जिसका कि मैक एड्रेस ऑल फोर्स है वो कनेक्टेड है विद पोर्ट नंबर फोर, तो वो उसे पोर्ट नंबर फोर से आउट कर देगा, यानी कि पोर्ट नंबर फोर से वो डेटा बाहर जाएगा और डी सिस्टम को मिल जाएगा। तो इस तरीके से सिंपली स्विच वर्क करता है, एक टेबल को फॉलो करता है। तो नेटवर्क में स्विचेस को यूज करने के जो मेन बेनिफिट्स हैं वो इस प्रकार हैं। सबसे पहले स्विचेस हमें हाई स्पीड डेटा एक्सचेंज देते हैं, यानी कि ये वर्क करते हैं ऑन टेन, हंड्रेड और गीगाबिट स्विच, गीगाबिट में डेटा ट्रांसफर करते हैं।
इसके अलावा ये फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि लास्ट एनिमेशन में हमने देखा कि जो सिस्टम ए था वो बी के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट कर पा रहा था और साइमल्टेनियसली सी भी डी के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट कर पाता है और ये फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है। इसके अलावा यहाँ पे जो लेटेंसी है वो काफ़ी कम होती है, यानी कि जो डेटा हमारा switch में एंटर करता है और वहाँ से switch से बाहर आता है काफ़ी कम समय लेता है और ये बड़े फास्ट डिवाइसेस हैं और ये हमारे नेटवर्क में डेडिकेटेड कम्युनिकेशन प्रोवाइड करते हैं बिटवीन डिवाइसेस। अगर हम कह सके तो ये point to point type of communication भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि एक सेंडर का डेटा एक रिसीवर तक डायरेक्टली पहुँच पाता है। तो ऐसा कम्युनिकेशन हो जाता है इनडायरेक्टली, जैसे पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन उन दो डिवाइसेस के बीच में हो। तो इस वीडियो में हमने नेटवर्क स्विचेस के बारे में जाना। तो इस वीडियो में इतना ही।